Divya Khosla Kumar और alia bhatt के बीच में जंग छिड़ गई है। आखिर दोनों के बीच में ऐसा क्या हो गया है कि Divya koshla kumaar ने alia bhatt को फेक बताया है। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि सच कभी छुपता नहीं है। आखिर ऐसा क्या हो गया है, चलिए जानते हैं पूरा डिटेल में। दरअसल Divya koshla kumaar ने इसी साल एक फिल्म करी थी जिसका नाम था सावी। इस मूवी के अंदर Divya का किरदार अपने पति को जेल से छुड़ाने की कोशिश में रहता है। ऐसी ही सेम कहानी jigra की भी है जिसमें आलिया अपने भाई वेदांग राणा को छुड़ाने की कोशिश करती नजर आ रही है। ऐसे में दोनों फिल्मों की कहानी में समानता होने के सवाल भी उठे थे कि आखिर दोनों मूवीज की कहानी एक जैसी कैसे है। लेकिन इसके जवाब में Divya ने कहा था कि मुझसे ये सवाल पूछे जा रहे हैं कि सावी और jigra बहुत हद तक एक जैसी लग रही है। दर्शकों के प्यार और ऊपर वाले की कृपा से सावी ने खुद को साबित किया है। फिल्म को थिएटर के अंदर और ओटीटी के अंदर दोनों जगह पे बहुत पसंद किया जा रहा है। हालांकि मैंने तो अभी तक ये मूवी देखी नहीं है। उन्होंने आगे ये भी कहा था कि भले ही jigra और सावी में समानता हो, लेकिन मुझे लगता है कि हर फिल्म की अपनी जर्नी होती है। कभी-कभी दो प्रोडक्शन हाउस एक जैसी स्टोरी पर फिल्म बना सकते हैं। लेकिन अभी हाल ही में Divya koshla kumaar ने alia bhatt को टारगेट किया है। उन्होंने बताया कि alia bhatt फेक हैं और उन्होंने ये भी कहा है कि alia bhatt ऑडियंस को बेवकूफ नहीं बना सकती। Divya koshla kumaar ने अभी हाल ही में इंस्टा पर एक स्टोरी डाली थी जिसमें उन्होंने एक फोटो शेयर किया, जो फोटो थिएटर के अंदर की है जिसमें स्क्रीन पर jigra चल रही है।
सकती है। जो
उन्होंने ये फोटो शेयर कर लिखा है, jigra देखने के लिए सिटी मॉल पीवीआर गई थी। थिएटर पूरी तरीके से खाली था, हर जगह के सभी थिएटर खाली ही जा रहे हैं। alia bhatt ने सच में बहुत jigra है कि खुद ही की टिकट खरीदे और फेक कलेक्शन अनाउंस कर दिया। आश्चर्य इस बात का है कि पेड मीडिया कुछ बोल क्यों नहीं रहा है। क्या सच में alia bhatt ने खुद की टिकट खुद खरीद कर फेक कलेक्शन की घोषणा कर दी है?
है।
आपको क्या लगता है इस बारे में comment करके जरूर बताइए।